नमस्कार दोस्तों, आप सभी को मेरा प्रणाम। आज हम बात करने वाले जो Admission Notice आ चुका है उसके बारे में बात करेंगे, जो नर्सिंग से रिलेटेड है, जिसके अंदर Bsc nursing, post basic Bsc nursing, Msc nursing और जो NPCC का कोर्स है nursing practitioner critical care programme, इसके जो 2020-21 का सेशन है उसके बारे में हम बात करेंगे। इसका नोटिस आ चुका है। नोटिस आप लोगों को dmer की Official site पे मिल जाएगा, जो हरियाणा गवर्नमेंट की साइट है। इसके अंदर हम बात करते हैं जो Bsc Nursing है, Bsc Nursing के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगा। 31/12/2020 के अकॉर्डिंग उसकी एज 17 साल होनी चाहिए। देन उसके बाद 10+2 होनी चाहिए साइंस साइड से, जिसके अंदर फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश सब्जेक्ट होने कंपलसरी हैं। देन आप इस इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं Post Basic Bsc Nursing के, उसकी एज 21 साल होनी चाहिए 31/12/2020 के अकॉर्डिंग। और इसके अंदर आपके पास GNM होनी चाहिए। GNM के अंदर जो आपका रजिस्ट्रेशन है वो भी इसके अंदर होना चाहिए। इसके आगे हम बात करते हैं, आपके अगर कहीं भी गवर्नमेंट किसी एनआरएचएम के अंदर या कोई डीसी रेट के अंदर काम करते हैं तो उस इसके लिए आपको इसमें एडमिशन के लिए एनओसी भी ज़रूरी है। अगर आपके पास एनओसी होगी तभी आप इसके अंदर एडमिशन ले सकते हैं। देन आगे हम बात करते हैं Msc Nursing की। Msc Nursing के लिए 31/12/2020 के अकॉर्डिंग 22 ईयर उसकी एज होनी चाहिए। Bsc Nursing और Post Basic Bsc Nursing इस चीज़ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। देन इसके बाद आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए कहीं भी, जैसे कि आप किसी भी हॉस्पिटल का वर्क कर रहे हो तो उसका एक्सपीरियंस भी चलता है, और जो आप किसी भी कॉलेज के अंदर आपके पास अगर ट्यूटर का एक्सपीरियंस है वो भी इसके अंदर चलेगा। मिनिमम 1 ईयर का एक्सपीरियंस यहाँ पे मांगा है। और जो आप लोगों का एक्सपीरियंस काउंट होगा वो जैसे जो रजिस्ट्रेशन होता है उस पर जो डेट डली होती है उस डेट से लेकर जो इस रोहतक पीजी के जो एडमिशन के फॉर्म है इसके जो लास्ट डेट है उससे पहले पहले का एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। देन आगे हम बात करते हैं NPCC के लिए भी Bsc Nursing और Post Basic Bsc Nursing होनी चाहिए और एक साल का एक्सपीरियंस जो क्लिनिकली एक्सपीरियंस होना चाहिए, यानी कि सिर्फ इसके अंदर आपका जो हॉस्पिटल का एक्सपीरियंस है वो काउंट होगा। इसके अंदर जो एडमिशन के लिए दोस्तों आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम होगा, जिसके अंदर जैसे आपको अगर गवर्नमेंट के लिए फ़ाइट करना है तो अच्छे नंबर लेके आने होंगे। देन प्राइवेट में अगर आपको एडमिशन लेना है तो वो आपको सिर्फ एग्ज़ाम में सिर्फ बैठना ही पड़ेगा। कितने नंबर आए उसके लिए कोई नंबर की ज़रूरी नहीं है, कितने भी नंबर आए तो आपका एडमिशन हो जाता है। देन अगर गवर्नमेंट के लिए तो आपको मेरिट बेस पे आपका सिलेक्शन होगा, बट इस एग्ज़ाम के अंदर एग्ज़ाम देना कंपलसरी है। जो इसको एग्ज़ाम देगा वो ही एडमिशन ले पाएगा।
देन आगे हम बात करते हैं जो इसकी फ़ीस स्ट्रक्चर है वो क्या आएगी गवर्नमेंट के अंदर। जो आपको अगर मेरिट बेस पे आपका सिलेक्शन हो जाता है गवर्नमेंट के अंदर, आपकी Bsc Nursing के अंदर सोलह हज़ार दो सौ पचास रुपये फ़ीस रहेगी पर ईयर। और जो Post Basic Bsc Nursing है उसके अंदर उन्नीस हज़ार सात सौ पचास रुपये फ़ीस रहेगी पर ईयर। और जो Msc Nursing और NPCC है उसके लिए तीस हज़ार दो सौ पचास रुपये फ़ीस रहेगी पर ईयर। दोस्तों ये गवर्नमेंट की फ़ीस है, तो इस इस चीज़ के अकॉर्डिंग आप लोगों की फ़ीस रहने वाली है। देन आगे हम बात करते हैं, अगर आपका गवर्नमेंट में सिलेक्शन नहीं होता है गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के अंदर, तो आप प्राइवेट कॉलेज के अंदर एडमिशन ले सकते हैं। उसके लिए आपको जो बीएससी और Post Basic बीएससी उसके लिए साठ हज़ार रुपये फ़ीस रहेगी, जो एमएससी है उसके लिए पिचहत्तर हज़ार रुपये फ़ीस आपकी रहेगी। देन इसके बाद आपको कोई भी अगर क्वेरी है उस आप मेरे कमेंट बॉक्स के अंदर लिख सकते हो, आप लोगों को मैं बता दूंगा। और आपको ये पीडीएफ अगर डाउनलोड करना है तो dmer की जो Official site है वहाँ से आप जाके इसको डाउनलोड कर सकते हो। जो ये एग्ज़ाम वगैरह ये सब जो bd sharma यूनिवर्सिटी है वही कंडक्ट करवाएगी। इसके आगे हम बात करते हैं GNM, ANM और MPHW के कोर्सेज़ के बारे में भी। इसके बाद जो ANM, GNM और MPHW है उनके भी एडमिशन स्टार्ट हो चुके हैं। जो ये पीडीएफ है आप dmer के साइट पे डाउनलोड कर सकते हो, वहाँ से आप इसकी कंप्लीट डिटेल देख सकते हो। GNM के लिए दोस्तों आपके पास टेन प्लस टू होनी चाहिए, किसी भी सब्जेक्ट से हो अगर आप, तो भी आप इस चीज़ के लिए एलिजिबल हो। उसकी जो एज है वो सत्रह साल मिनिमम होनी चाहिए। देन जो anm है उसके लिए भी टेन प्लस टू होनी चाहिए, किसी भी सब्जेक्ट से हो तो भी आप कर सकते हो, और सत्रह साल मिनिमम एज, सत्रह से पैंतीस के बीच में आपकी एज होनी चाहिए। MPHW के लिए टेन प्लस टू होनी चाहिए किसी भी सब्जेक्ट से, और सत्रह से पैंतीस साल आपकी एज होनी चाहिए। और जो हरियाणा के अंदर ANM और जो GNM के कोर्स हैं वो सिर्फ फीमेल ही कैंडिडेट ही कर सकते हैं, मेल कैंडिडेट के लिए यहाँ पे कोई भी सीट नहीं है, ना ही प्राइवेट कॉलेज में ना ही गवर्नमेंट कॉलेज में। जो फीस की बात करते हैं तो ANM की एक लाख सतासी हज़ार आठ सौ रुपये रहने वाली है, और जो GNM की एक लाख अट्ठानवे हज़ार दो सौ रुपये, और जो MPHW है वो चौरानवे हज़ार फीस यहाँ पे रहने वाली है। कंप्लीट कोर्स की फ़ीस है दोस्तों। देन ये कुछ कॉलेज हैं, आप लोग लिस्ट के अंदर देख लेना, मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर इसकी साइट है वो Official site है वो डाल दूंगा। ये कॉलेज गवर्नमेंट कॉलेज है जो कि ANM के हैं, वो लोग आप देख लेना। दो, टोटल दो सौ तिरसठ सीट है। देन यहाँ से GNM के कॉलेज स्टार्ट होते हैं।
यहाँ से आप लोगों के जो MPHW के कोर्स हैं वो स्टार्ट होते हैं। सॉरी, यहाँ के जो एड कॉलेज है वो यहाँ पे स्टार्ट होते हैं। ये फ़ीस स्ट्रक्चर है ANM कोर्सेज़ की, देन ये GNM की फ़ीस स्ट्रक्चर। तो आई थिंक आपको ये वीडियो समझ में आया होगा दोस्तों। अगर आपको कोई भी डिटेल चाहिए तो हमारे चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। फेसबुक पे भी है, टेलीग्राम पे है और यूट्यूब पे Haryana Nursing Students नाम से है। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो आप लोग अगर, अगर आपको नोटिफिकेशन टाइम पे चाहिए है, फुल अपडेट चाहिए। अगर आपको कोई भी क्वेरी होती है आप कमेंट बॉक्स के अंदर लिख सकते हो। Okay, thank you, thank you so much.